My unexpected wife episode 70 की स्टार्टिंग में डॉक्टर क्वीन उस आदमी से कहती हैं, हमारे हॉस्पिटल में कल रात एक इमरजेंसी पेशेंट आया और हमने उसे एडमिट किया और लगातार पाँच घंटे तक सर्जरी चली और हमने उसकी फैमिली को कई बार कहा फीस भरने के लिए, मगर वो लोग गायब हो गए और हमने उसकी ट्रीटमेंट बंद नहीं की। आज उसकी फैमिली के मेंबर हमारी ट्रीटमेंट पर उंगली उठा रहे हैं। ये हंगामा करना बंद करो। अगर तुम्हें इस न्यूज को ऑनलाइन फैलाना चाहते हो तो फैला सकते हो, इसमें मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमेशा सच्चाई जीतती है। बस मैं अब ये आशा करती हूँ कि तुम हंगामा करना बंद कर दोगे और हमारे डेली रूटीन में अपनी टांग लड़ाना बंद कर दोगे। डॉक्टर क्वीन से अपना हाथ छुड़ाते टाइम वो आदमी गिर जाता है। तभी वो आदमी डॉक्टर क्वीन से कहता है, तुमने ये सही नहीं किया। तभी अचानक से डॉक्टर क्वीन को वो धक्का दे देता है। तभी साहू उस आदमी से कहती है, तुम रुक जाओ। फिर उसके बाद साहू सिक्योरिटी को बुलाने लगती है, मगर तब तक डॉक्टर क्वीन गिर जाती है। साहू डॉक्टर क्वीन से पूछती है, आपको चोट तो नहीं लगी कहीं? डॉक्टर क्वीन कहती है, मैं ठीक हूँ, मगर डॉक्टर क्वीन के पैर पर चोट लग जाती है। साहू कहती है, आप एक बार ऑर्थोपेडिस्ट से एग्जामिन करवा लेना। डॉक्टर क्वीन कहती हैं, काम के बाद देखूंगी। डॉक्टर क्वीन अपने पॉकेट पर हाथ रखती हैं और कहती हैं, मेरा फोन कहाँ गया? तभी डॉक्टर क्वीन साहू से कहती हैं, लगता है मेरा फोन कहीं गुम गया, क्या तुम देख सकती हो कहीं मैंने उसे सीढ़ियों पे तो नहीं गिरा दिया? साहू कहती है, ठीक है मैं अभी जाके देखती हूँ, बस डॉक्टर क्वीन आप चिंता मत करो। डॉक्टर क्वीन कहती है, मुझे जल्दी से जूनियर से बात करनी होगी। तभी साहू डॉक्टर क्वीन का फोन देते हुए कहती है, मुझे आपका फोन डस्टबिन के पीछे मिला, एक बार आप अपना फोन चेक कर लो, वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा। डॉक्टर क्वीन फोन चेक करते हुए कहती है, ये तो वर्क नहीं कर रहा है, जूनियर दो घंटे से सो रहा है, वो अब तक तो जग चुका होगा। तभी डॉक्टर क्वीन साहो से कहती है, मुझे तुम अपना फोन दे दो। साहो कहती है, हाँ जरूर, क्या आप जूनियर से बात करोगी? डॉक्टर क्वीन कहती है, हाँ मैं जूनियर से बात करूंगी। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन जूनियर को कॉल करती है, मगर जूनियर कॉल को पिकअप नहीं कर रहा होता है। डॉक्टर क्वीन लड़खड़ाते हुए जाने लगती है और साहो से कहती है, अगर डायरेक्टर मेरे बारे में पूछे तो कह देना मैं बस बाहर गई थी। साहो डॉक्टर क्वीन से कहती है, आपके पैर में चोट लगी है, आप कहाँ जा रही हो, क्या मैं आपकी हेल्प करूं? डॉक्टर क्वीन कहती है, जो मैंने तुमसे कहा है डायरेक्टर को कहने के लिए, बस तुम ये कह देना, इससे तुम मेरी बहुत ज्यादा हेल्प कर दोगी। सीन शिफ्ट होता है, स्टाफ डॉर्मेट्री को दिखाया जाता है। कोई कहता है मैंने किसी बच्चे की चीखने की आवाज सुनी फोर्थ फ्लोर पर। फिर दोबारा कोई कहता है हाँ मैंने भी सुनी और मैंने चीजों की टूटने की भी आवाज सुनी, जब मैंने दरवाजा खटखटाया तो किसी ने मेरे को रिप्लाई नहीं दिया। फिर सीन शिफ्ट होता है, डॉक्टर क्वीन को दिखाया जाता है जो कि स्टाफ डॉर्मेट्री की तरफ जा रही होती है, उनका पैर लड़खड़ा रहा होता है। डॉक्टर क्वीन दरवाजे पे कान लगाकर सुन रही होती है। फिर उसके बाद हमें जूनियर को दिखाया जाता है, उसके पैर पर चोट लगी हुई होती है। डॉक्टर क्वीन तुरंत जूनियर के पास चली जाती हैं और कहती हैं, I am sorry, मेरे पेशेंट के फैमिली मेंबर ने मेरा फोन तोड़ दिया, इसलिए मैं आपके फोन का जवाब नहीं दे पाई। क्या तुम तब डरे हुए थे? मैं तुम्हारे चोट पे बैंडेज कर दे रही हूँ, इसलिए तुम बैठ जाओ। डॉक्टर क्वीन जूनियर के पैर पर बैंडेज कर रही होती हैं। जूनियर डॉक्टर क्वीन का पैर देखते हुए कहता है, आपके पैर को क्या हुआ? डॉक्टर क्वीन कहती है, एक पेशेंट के फैमिली मेंबर ने आफ्टरनून में हंगामा किया था और उस हंगामे को समेटने में मैंने खुद को ही चोट पहुंचा लिया। खैर ये कुछ ज्यादा सीरियस नहीं है, तुम इसके बारे में चिंता मत करो। जूनियर पूछता है, आपने डैड को क्यों नहीं बुलाया इसे हैंडल करने के लिए? डॉक्टर क्वीन कहती है, ये सिचुएशन इतनी सिंपल नहीं थी, मगर इतनी भी कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं थी। फिर दोबारा डॉक्टर क्वीन कहती है, मुझे थोड़ी देर तक और काम करना है यहाँ पर, मैं तुम्हें ले जाने के लिए तुम्हारे डैड को कॉल कर दूंगी।
जूनियर कहता है, मगर क्यों? डॉक्टर क्वीन कहती हैं, तुम्हारे पैर पर चोट लगी है, अगर तुम हॉस्पिटल में ज्यादा देर तक रहोगे तो तुम्हारे पैर पर जल्दी से इन्फेक्शन फैल जाएगा। इसके अलावा मुझे तुम्हारे फादर को बताना है कि मैं आज तुम्हारी सही से देखभाल नहीं कर पाई, ताकि उनको इस बात की चिंता ना हो। तभी जूनियर कहता है, मगर आप ऐसा कहेंगी तो आपसे मेरे डैड हेट करने लगेंगे। डॉक्टर क्वीन कहती हैं, तुम्हारे डैड और मैं एक एडल्ट हैं और ऐसा नहीं होगा। डॉक्टर क्वीन जूनियर के सर पर हाथ रखते हुए कहती हैं, तुमको एडल्ट के मामलों को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें थोड़ी देर बाद नीचे ले जाऊंगी, तब तक के लिए तुम यहीं पर बैठो, मैं तुम्हारे डैड को जल्दी ही कॉल कर दूंगी। तभी कोई कहता है, डॉक्टर क्वीन आपको डायरेक्टर बुला रहे हैं। डॉक्टर क्वीन जूनियर के सर पर हाथ रखते हुए कहती हैं, तुम थोड़ी देर वेट करो, मैं अभी आती हूँ। फिर उसके बाद डॉक्टर क्वीन वहाँ से चली जाती हैं। जूनियर अपने डैड से चैट कर रहा होता है। जूनियर कहता है, मुझे लगता है कि मैंने गलती से आपको परेशान किया। यंग मास्टर कहते हैं, अब तुमने क्या किया? जूनियर लिखता है, डॉक्टर क्वीन को एक पेशेंट के फैमिली मेंबर ने बुली किया, उसने अपने पैर पर चोट लगा लिया और अपना फोन भी तोड़ लिया और मेरा फोन भी नहीं उठा रही थी, इसलिए मैंने हॉस्पिटल के ड्रोमो में ट्रैक फेंक दिया। उसके पैर पे चोट लगी थी तब भी उसने मेरा ध्यान रखा। अगर तुम उससे हेट करते हो तो उसे बता दो, जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो मैं उससे शादी कर लूंगा। यंग मास्टर कहते हैं, गेट लॉस्ट, तुम एक अभी भी छोटे बच्चे हो और तुम अपने फादर की वाइफ को चुराना चाहते हो। अपना फेवरेट कार्टून देखो और मुझे परेशान करना बंद करो। ये पढ़ने के बाद जूनियर अपना मुंह फुला लेता है। नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा साओ डॉक्टर क्वीन से कहती है, ये एक सीरियस प्रॉब्लम है, डॉक्टर क्वीन सभी से इसको कंसल्ट करने की जरूरत होगी। डॉक्टर क्वीन कहती है, ये देखने के लिए प्रेसिडेंट ही की कोई र्यूमर वाली गर्लफ्रेंड है या नहीं है। क्वेश्चन ऑफ द डे, आप लोग बताइए प्रेसिडेंट ही की कोई र्यूमर वाली गर्लफ्रेंड है या नहीं है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं इसके नेक्स्ट एपिसोड पे। अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना।